हे गाइस, मेरा नाम है anubha, welcome to biology aid. और आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे kingdom fungi. And I assure you कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको NCERT की हर लाइन समझ में आने लगेगी और पूरा टॉपिक एकदम ईजी लगने लगेगा। तो चलिए फिर बिना देर करे let's get started. Now before starting the topic आप लोगों को बताना चाहूँगी कि मैं टेलीग्राम ग्रुप पे इस वीडियो की पीपीटी शेयर करूँगी, तो make sure to subscribe. Telegram channel का नाम है biology aid, link in description. तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं fungi में हमें किस तरीके के मोड्स ऑफ न्यूट्रिशन देखने को मिलते हैं। fungi हेटेरोट्रॉफिक होते हैं, यानी कि ये दूसरे ऑर्गेनिज्म में अवेलेबल ऑर्गेनिक मैटर से अपना फूड डिराइव करते हैं। हेटेरोट्रॉफिक में भी कुछ fungi सैप्रोफिटिक होते हैं, कुछ पैरासिटिक और कुछ सिम्बायोटिक। सैप्रोफिटिक fungi की अगर बात करें तो ये डेड और डीकेइंग ऑर्गेनिक मैटर से अपना फूड डिराइव करेंगे। जैसे NCERT इस टॉपिक की शुरुआत में ही बताती है, अगर ब्रेड पुरानी हो गई है या ऑरेंज रखा रखा रॉट होने लगा है तो वहाँ पे सैप्रोफिटिक fungi ग्रो होने लगते हैं। अगर बात करें पैरासिटिक fungi की तो ये लिविंग प्लांट्स और एनिमल्स से अपना फूड डिराइव करते हैं, साथ ही उनमें डिजीजेस भी कॉज करते हैं। जैसे कि NCERT बताती है कि मस्टर्ड की लीव्स पे वाइट स्पॉट्स fungi कॉज करता है। उसके अलावा वीट के प्लांट्स में वीट रस्ट कॉज करने वाले भी पक्सीनिया नाम के fungi होते हैं। और इस फंगल इन्फेक्शन की वजह से वीट की यील्ड यानी उपज में 20% लॉस होता है। नेक्स्ट बात करें symbiotic mode of nutrition show करने वाले fungi की, यानी कि यहाँ पे आपको एक म्यूचुअली बेनिफिशियल रिलेशनशिप देखने को मिलेगा between two different organisms. For example lichens, जो कि एक एसोसिएशन है fungi का एल्गी के साथ, जहाँ पे फंगल पार्टनर वाटर और मिनरल्स को एब्जॉर्ब करता है और एल्गल पार्टनर फोटोसिंथेसिस करके फूड का प्रोडक्शन करता है। इस चैप्टर के एंड में एक छोटा सा पैराग्राफ दिया हुआ है लाइकन्स पे, जिसमें ये भी मेंशन है कि लाइकन का जो एल्गल कंपोनेंट होता है उसको फाइकोबायोंट कहते हैं और फंगल कंपोनेंट को माइकोबायोंट कहते हैं। Now lichen के अलावा माइकोराइजा भी एक एग्जाम्पल है जिसमें फंगस और हायर प्लांट्स के रूट्स के बीच सिम्बायोटिक एसोसिएशन होता है। ये fungal association in higher plants की प्रॉपर ग्रोथ के लिए एसेंशियल होता है।
अब मोड ऑफ न्यूट्रिशन के बाद बात करते हैं हैबिटेट की। NCERT कहती है कि fungi कॉस्मोपॉलिटन होते हैं। इसका मतलब ये है कि ये दुनिया भर में पाए जाते हैं। हवा, पानी, सॉइल, एनिमल्स, प्लांट्स, हर जगह ये होते हैं और ये प्रेफर करते हैं वार्म और ह्यूमिड प्लेसेस। तो इतना पार्ट तो काफ़ी इजी था, राइट? अब हमें थोड़ा ध्यान से सुनने की ज़रूरत है। बात करेंगे इनके स्ट्रक्चर के बारे में। fungi फिलामेंटस होते हैं। फिलामेंटस का मतलब ये पतले और लंबे यानी थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर के होते हैं, एक्सेप्ट ईस्ट जो कि यूनिसेलुलर fungi होते हैं। अब इसी फिलामेंटस स्ट्रक्चर को अगर हम एक फिगर के थ्रू देखें तो ये हमें कुछ ऐसा दिखाई देगा। इसमें ये थिन थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर्स को कहते हैं हाइफे, और हाइफे से बना हुआ ये जो जाल जैसा दिख रहा है आपको, इसको कहते हैं माइसीलियम। यानी कि हम कह सकते हैं कि mycelium is a network of hyphae. Clear? अब हाइफे दो अलग-अलग तरह के हो सकते हैं। इन हाइफे को अगर हम जूम करके देखेंगे तो या तो इनमें बीच-बीच में क्रॉस वॉल्स प्रेजेंट होंगी जिन्हें हम कहते हैं सेप्टा, और ऐसे हाइफे को हम कहते हैं सेप्टेट हाइफे। या फिर दूसरी तरीके के हाइफे होते हैं जिनमें सेप्टा एब्सेंट होते हैं, इन्हें बोलते हैं एसेप्टेट हाइफे। और जैसा कि आपको इस फिगर में दिख भी रहा होगा, ये फिगर मैं इसीलिए वीडियो में ऐड करती हूँ ताकि आपको विजुअली देख के समझ में आ सके। यहाँ आप इस हाइफे में देख सकते हैं कि क्योंकि यहाँ सेप्टा एब्सेंट है तो इनके हाइफे का साइटोप्लाज्म मल्टी न्यूक्लिएटेड होता है और इसीलिए हम इन्हें सीनोसिटिक भी कहते हैं। क्लियर? इसके अलावा एक बात और याद रखने की है कि fungi की सेल वॉल्स काइटिन और पॉलीसेक्राइड्स की बनी हुई होती हैं। चलिए अब बात करेंगे fungi में रिप्रोडक्शन की, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है तो इसे हमें थोड़ा ध्यान से सुनना होगा। kingdom fungi में हम वेजिटेटिव, एसेक्सुअल और सेक्सुअल ये तीनों ही मोड्स ऑफ रिप्रोडक्शन ऑब्जर्व कर पाते हैं। सबसे पहले बात करें वेजिटेटिव मोड ऑफ रिप्रोडक्शन की, तो फ्रैगमेंटेशन, फिजन और बडिंग, इन तीनों मेथड से kingdom fungi के मेंबर्स वेजिटेटिवली रिप्रोड्यूस करते हैं। इनके बारे में आपने टेंथ क्लास में पढ़ा होगा। क्विकली अगर मैं बताना चाहूँ तो फ्रेगमेंटेशन में आपको याद होगा कि इसमें ऑर्गेनिज्म फ्रैगमेंट्स में डिवाइड हो जाता है और हर फ्रैगमेंट फुली ग्रोन ऑर्गेनिज्म में डेवलप हो जाता है।
फिजन हमें यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में देखने को मिलता है, जहां एक सेल दो में डिवाइड होता है और फिर उन दो सेल्स से चार बनते हैं। और बडिंग, जिसमें ऑर्गेनिज्म के ऊपर एक आउटग्रोथ डेवलप होती है जिसे हम बड कहते हैं, और ये बड एकदम पेरेंट ऑर्गेनिज्म की तरह डेवलप हो जाता है। तो ये तो आपको याद ही होगा, राइट? अब बात करते हैं हम एसेक्सुअल और सेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन की। NCERT हमें कुछ ऐसे एसेक्सुअल और सेक्सुअल स्पोर्स के नाम बताती है जिनसे kingdom fungi के मेंबर्स रिप्रोड्यूस करते हैं। एसेक्सुअल स्पोर्स के एग्जाम्पल हैं कोनिडिया, स्पोरेंजियोस्पोर्स और जूस्पोर्स। और सेक्सुअल स्पोर्स के एग्जाम्पल हैं ऊस्पोर्स, एस्कोस्पोर्स और बेसिडियोस्पोर्स। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि ये स्पोर्स कहाँ बनते हैं तो आपको याद होगा अभी हमने बात करी थी माइसीलियम की। तो मान लीजिए कि ये इसी माइसीलियम का एक पार्ट है और यही माइसीलियम डिफ्रेंशिएट करता है और इस पे कुछ स्पेशल स्ट्रक्चर्स डेवलप हो जाते हैं जिसको हम बोलते हैं फ्रूटिंग बॉडीज, और फ्रूटिंग बॉडीज में स्पोर्स बनते हैं। क्लियर? अब ये कुछ फ्रूटिंग बॉडीज का फिगर मैंने ड्रॉ किया है, इससे आपको और बेटर समझ में आएगा। देखिए यहाँ आप देख सकते हैं हमने अभी एसेक्सुअल स्पोर्स में कोनिडिया डिस्कस किया था, तो कोनिडिया तो हो गया स्पोर्स का नाम, और जिन फ्रूटिंग बॉडीज पे कोनिडिया बनते हैं उन्हें बोलते हैं कोनिडियोफोर। स्पोरेंजियोस्पोर्स की भी हमने बात करी थी, तो ये स्पोरेंजियम नामक स्ट्रक्चर के अंदर बनते हैं और ऐसे ही एक या एक से ज़्यादा स्पोरेंजियम अरेंज्ड होते हैं over fruiting body called as sporangiophore. Sexual spores में मैंने आपको बताए थे बेसिडियोस्पोर्स। ये स्पोर्स बेसिडियम के ऊपर बनते हैं और ऐसे ही ढेर सारे बेसिडियम अरेंज्ड होते हैं ओवर फ्रूटिंग बॉडी जिसे बोलते हैं बेसिडियोकार्प। एस्कोस्पोर्स भी सेक्सुअल स्पोर्स होते हैं और ये डेवलप होते हैं inside sac like structures called as ascus, और नंबर ऑफ एस्कस अरेंज्ड होते हैं over fruiting body called as ascocarp. Okay, इन डायग्राम्स के थ्रू मैंने अभी जितना कुछ भी आप लोगों को बताया है वो अगर आपने अच्छे से समझ लिया तो आप खुद देखेंगे कि अभी आगे चल के ये सारा कुछ रिलेट होगा और सारी बातें आपको बहुत इजीली समझ में आ जाएंगी। ऑल राइट, अब आप एक बात मुझे बताइए कि इन फिगर्स में आपको क्या सिमिलैरिटी दिख रही है और क्या डिसिमिलैरिटी दिख रही है। आप देख पा रहे होंगे कि कोनिडिया और बेसिडियोस्पोर्स अपनी फ्रूटिंग बॉडी के ऊपर प्रोड्यूस हुए हैं, जबकि स्पोरेंजियोस्पोर्स और एस्कोस्पोर्स फ्रूटिंग बॉडी के अंदर प्रोड्यूस हुए हैं, राइट? तो जो स्पोर्स फ्रूटिंग बॉडी के ऊपर बनते हैं उन्हें बोलते हैं Exogenous स्पोर्स, और जो स्पोर्स फ्रूटिंग बॉडी के अंदर बनते हैं उन्हें बोलते हैं एंडोजेनस स्पोर्स। ओके?
ये समझ में आ गया तो बहुत बढ़िया, क्योंकि यहाँ से काफ़ी क्वेश्चंस बनते हैं। तो अभी हमने बात करी कि एसेक्सुअल और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में कौन से स्पोर्स इन्वॉल्व होते हैं। अब थोड़ा सा हम एसेक्सुअल और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की साइकिल को समझेंगे, ध्यान दीजिएगा। अगर बात करें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की तो देखिए आपको पता है कि in asexual reproduction there is no fusion of gametes, right? तो यहाँ पे क्या होगा कि फ्रूटिंग बॉडीज में स्पोर्स बनेंगे, डिस्पर्स होंगे और जहाँ भी इन्हें सूटेबल कंडीशन मिलेगी वहाँ ये वापस से माइसीलियम बना लेंगे। सिंपल। अब अगर बात करें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की तो यहाँ पे क्या होता है, और इस टॉपिक से क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं इसलिए ध्यान से सुनिएगा। देखिए, मान लीजिए दो मेटिंग के लिए कंपैटिबल fungi हैं जिनका मैंने यहाँ माइसीलियम ड्रॉ किया है। ये दोनों माइसीलियम हैप्लॉइड हैं। हैप्लॉइड को हम रिप्रेजेंट करते हैं स्मॉल एन से। इन दोनों ने गैमीट्स प्रोड्यूस किए। गैमीट्स भी कैसे होंगे? हैप्लॉइड। अब ऑब्वियसली सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है तो गैमीट्स फ्यूज करेंगे और तीन स्टेप्स होंगे। पहला प्लाज्मोगैमी, यानी कि इन दोनों गैमीट्स के प्रोटोप्लाज्म फ्यूज कर जाएंगे। इस स्टेज को हम कहते हैं डाइकैरियोफेज या एन प्लस एन, क्योंकि यहाँ एक सेल के अंदर दो सेपरेट न्यूक्लियस होते हैं और इस कंडीशन को हम कहते हैं डाइकैरियन। ओके, नेक्स्ट स्टेज है कैरियोगेमी, यानी कि इन दोनों न्यूक्लियस का फ्यूजन हो जाता है जिससे बनता है जाइगोट। अब क्योंकि यहाँ न्यूक्लियस फ्यूज हो चुके हैं तो जाइगोट की प्लॉइडी हो जाती है डिप्लॉइड, यानी टू एन। इसके बाद आती है थर्ड स्टेज जो कि है मियोसिस, यानी जाइगोट में मियोसिस के थ्रू स्पोर्स बनेंगे। अब क्योंकि मियोसिस रिडक्शनल डिवीजन है तो यहाँ प्लॉइडी डिप्लॉइड से घट के हैप्लॉइड हो जाती है, यानी कि जो स्पोर्स बनेंगे वो होंगे हैप्लॉइड। क्लियर? अब यही स्पोर्स वापस से जर्मिनेट होके माइसीलियम बना लेंगे। तो ये हुई fungi की सेक्सुअल साइकिल। तो अब अगर एग्जाम में आपसे पूछा जाए N plus N two N condition के बारे में, तो आप तो आप बहुत ईजिली आंसर कर लोगे, राइट? ओके, यहाँ तक अगर आपको समझ आ गया है तो आगे का टॉपिक बहुत ही ईजी है। बात करेंगे fungi के क्लासिफिकेशन के बारे में।
fungi को उनके माइसीलियम की morphology, mode of spore formation और फ्रूटिंग बॉडीज के बेसिस पे क्लासिफाई किया गया है। आइए एक बहुत ही इजी फ्लो चार्ट के थ्रू हम fungi का क्लासिफिकेशन समझेंगे। सबसे पहले हमने देखा कि कौन से fungi में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नोन है, यानी हमने ऑब्जर्व किया है, और किन में अब तक सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नोन नहीं है। जिनमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नोन नहीं है उनको हमने नाम दिया ड्यूट्रोमाइसिटीज। अब जिनमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नोन है उनमें हमने माइसीलियम को ऑब्जर्व किया कि ये एसेप्टेट है या सेप्टेट। जिनके माइसीलियम एसेप्टेट थे उनको नाम दिया फाइकोमाइसिटीज और सेप्टेट माइसीलियम के अंडर क्लासिफाई किए गए एस्कोमाइसिटीज और बेसिडियोमाइसिटीज। तो हमें इन सभी के बारे में एक एक करके पढ़ना है और आप खुद देखेंगे कि हमने अभी तक जो भी डिस्कस किया है वो सारी चीज़ें यहाँ पे रिलेट होंगी। तो चलिए सबसे पहले बात करेंगे फाइकोमाइसिटीज की। फाइकोमाइसिटीज एक्वाटिक हैबिटेट में पाए जाते हैं। इसके अलावा ये डीकेइंग वुड पे भी ग्रो करते हैं और ये प्लांट्स में ऑब्लिगेट पैरासाइट भी होते हैं, यानी कि इन्हें रिप्रोड्यूस करने के लिए किसी न किसी प्लांट होस्ट को इन्फेक्ट करना ही होगा। ओके, इनके माइसीलियम की अगर बात करें तो ये होता है एसेप्टेट और सीनोसिटिक, यानी सेप्टा एब्सेंट होंगे और मल्टी न्यूक्लिएटेड कंडीशन होगी। इसके बाद NCERT बताती है फाइकोमाइसिटीज के एसेक्सुअल और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करें तो यहाँ फ्रूटिंग बॉडी पे होते हैं स्पोरेंजियम और स्पोरेंजियम के अंदर स्पोर्स बनते हैं। तो ऐसे में हम कह सकते हैं कि स्पोर्स का प्रोडक्शन एंडोजेनस है, राइट। अब कुछ केसेस में ये स्पोर्स फ्लैजेला की प्रेजेंस की वजह से मोटाइल होते हैं और इन्हें बोला जाता है जू स्पोर्स। और कुछ केसेस में फ्लैजेला एब्सेंट होता है जिसकी वजह से ये स्पोर्स नॉन मोटाइल होते हैं और ऐसे स्पोर्स को बोला जाता है एप्लानोस्पोर्स। तो ये स्पोर्स डिस्पर्स होंगे और आगे की कहानी तो आपको पता ही है कि जहां सूटेबल कंडीशन मिलेगी वहां ये जर्मिनेट होके माइसीलियम बना लेंगे, राइट। अब फाइकोमाइसिटीज के सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात करें तो यहाँ पे ऑब्वियसली गैमीट्स होंगे जिनका फ्यूजन होगा। फाइकोमाइसिटीज में तीन तरीके के गैमीट्स ऑब्जर्व करने को मिलते हैं। अगर दोनों गैमीट्स एकदम सिमिलर हैं, एक ही शेप और साइज के हैं, तो उन्हें बोलेंगे आइसोगैमस। अगर डिसिमिलर हैं तो उन्हें बोलेंगे एनआइसोगैमस। और अगर एक गैमीट बड़ा और नॉन मोटाइल है और दूसरा छोटा और मोटाइल है तो उसको कहते हैं ऊगैमस। तो सेक्सुअल साइकिल में गैमीट्स का फ्यूजन होगा और NCERT बताती है कि इस फ्यूजन से बनता है जाइगोस्पोर।
तो देखिए होता क्या है कि इस जाइगोस्पोर में मियोसिस होता है और मियोसिस के थ्रू स्पोर्स फॉर्म होते हैं। यहाँ भी आप देख पा रहे होंगे कि स्पोर्स एंडोजेनस हैं और फिर उसके बाद वही ये स्पोर्स रिलीज होंगे और जर्मिनेट होके माइसीलियम फॉर्म कर लेंगे। फाइकोमाइसिटीज के एग्जाम्पल्स जो हमें लर्न करने हैं वो हैं म्यूकर, राइजोपस या ब्रेड मोल्ड जो आपने टेंथ क्लास में भी पढ़ा होगा, और एल्ब्यूगो जो कि मस्टर्ड प्लांट के ऊपर एक पैरासिटिक फंगस होता है। ये तो बात हुई फाइकोमाइसिटीज की। अब बात कर लेते हैं एस्कोमाइसिटीज के बारे में। एस्कोमाइसिटीज को सैक fungi भी बोला जाता है। ये मोस्टली मल्टीसेलुलर होते हैं एक्सेप्ट ईस्ट जो कि यूनिसेलुलर होते हैं और जीनस सैक्रोमाइसिस को बिलोंग करते हैं। एस्कोमाइसिटीज सैप्रोफिटिक भी होते हैं, ये डिकम्पोजर का काम करते हैं, साथ ही ये पैरासिटिक भी होंगे यानी डिजीज कॉज करेंगे, और ये कॉप्रोफिलस होते हैं यानी डंग मतलब एनिमल वेस्ट पे ग्रो करते हैं। इनका माइसीलियम ब्रांच्ड और सेप्टेट होता है। बात करें इनके रिप्रोडक्शन की तो NCERT में ये बात मेंशन नहीं है, लेकिन एस्कोमाइसिटीज वेजिटेटिव मोड्स यानी फ्रेगमेंटेशन, फिजन और बडिंग के थ्रू रिप्रोड्यूस करते हैं। आपने भी शायद सुना होगा कि ईस्ट जो एस्कोमाइसिटीज के मेंबर होते हैं वो बडिंग के थ्रू रिप्रोड्यूस करते हैं, तो वेजिटेटिव मोड भी डेफिनेटली यहाँ पे प्रेजेंट होता है। इसके अलावा एस्कोमाइसिटीज एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन कोनिडिया के थ्रू करते हैं, और जैसा हमने वीडियो की स्टार्टिंग में डिस्कस किया था कि कोनिडिया एसेक्सुअल स्पोर्स होते हैं और ये कोनिडियोफोर पे एक्सोजेनसली प्रोड्यूस होते हैं। एस्कोमाइसिटीज में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की अगर मैं बात करूं तो ये होता है थ्रू एस्कोस्पोर्स। एस्कोस्पोर्स एस्कस नाम के सैक में प्रोड्यूस होते हैं और ये सैक्स यानी एस्काई अरेंज्ड होते हैं over fruiting bodies called as ascocarp. Ascospores endogenous spores होते हैं। एस्कोमाइसिटीज के एग्जाम्पल की अगर बात करी जाए तो ये हैं एस्पर्जिलस, क्लाविसेप्स और न्यूरोस्पोरा। न्यूरोस्पोरा का बायोकेमिकल और जेनेटिक वर्क में काफ़ी यूज़ किया जाता है। इसके अलावा एस्कोमाइसिटीज के बहुत से मेंबर्स जैसे कि मोरेल्स और ट्रफल्स एडिबल होते हैं और इन्हें डेलिकेसीज यानी डिलिशियस माना जाता है। अब हम आ जाते हैं नेक्स्ट बेसिडियोमाइसिटीज पे। मशरूम को तो आप अच्छे से जानते ही होंगे, ये तो fungi के सबसे पॉपुलर मेंबर हैं। इसके अलावा ब्रैकेट fungi जो ज़्यादातर ट्रीज की लकड़ी पे ग्रो करते हैं और पफ बॉल्स बेसिडियोमाइसिटीज के कॉमनली नोन मेंबर्स हैं। ये सॉइल और ट्रीज के स्टंप्स या वुड लॉग्स पे ग्रो करते हैं या फिर ये प्लांट्स में पैरासाइट की तरह भी प्रेजेंट होते हैं।
इनके माइसीलियम की बात करें तो ये भी एस्कोमाइसिटीज की तरह ही ब्रांच्ड और सेप्टेट होते हैं। बेसिडियोमाइसिटीज में एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन नहीं होता, लेकिन ये वेजिटेटिव और सेक्सुअल मीन्स से रिप्रोड्यूस करते हैं। वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन की अगर बात करें तो बेसिडियोमाइसिटीज फ्रैगमेंटेशन के थ्रू वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन शो करते हैं और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की अगर बात करें तो यहाँ पे हमें थोड़ा ध्यान से सुनना पड़ेगा। बेसिडियोमाइसिटीज में सेक्सुअल ऑर्गन्स एब्सेंट होते हैं, तो फिर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे होता है, चलिए इसको समझते हैं। देखिए, हमने सेक्सुअल साइकिल के तीन स्टेप्स डिस्कस किए थे, प्लाज्मोगेमी, कैरियोगेमी और मियोसिस, राइट? तो यूजुअली प्लाज्मोगेमी गैमीट्स के फ्यूजन के थ्रू होती थी, लेकिन क्योंकि यहाँ सेक्सुअल ऑर्गन्स एब्सेंट होते हैं तो यहाँ दो अलग जीनोटाइप के माइसीलियम के सोमैटिक सेल्स या वेजिटेटिव सेल्स का फ्यूजन होता है। सोमैटिक मतलब गैमीट्स के अलावा बॉडी के जितने भी सेल्स होते हैं उन्हें सोमैटिक सेल्स कहते हैं। तो ये सोमैटिक सेल्स फ्यूज होते हैं, प्लाज्मोगैमी होती है और इससे फॉर्म होता है डाइकैरियन। Remember N plus N. अब ये डाइकैरियन ग्रो करता है और बना लेता है बेसिडियम। ऐसे ही काफ़ी सारे बेसिडियम अरेंज्ड होते हैं over fruiting body called as basidiocarp. अब हर बेसिडियम में होता है कैरियोगेमी और मियोसिस का प्रोसेस, जिसके रिजल्ट से चार बेसिडियोस्पोर्स फॉर्म होते हैं। तो ये था बेसिडियोमाइसिटीज में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। अब मुझे ये बताइए कि यहाँ स्पोर्स Exogenous हैं या एंडोजेनस। अगर आपने ध्यान से टॉपिक को समझा है तो बहुत ही इजीली आंसर कर लेंगे। तो फटाफट मुझे कमेंट करके इसका आंसर बताइए। आंसर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, लेकिन लेट्स सी कि कितने बच्चे सही आंसर दे पाते हैं। बेसिडियोमाइसिटीज के एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो ये हैं अगैरिकस यानी मशरूम, उस्टिलागो यानी स्मट और पक्सीनिया यानी रस्ट फंगस। उस्टिलागो और पक्सीनिया यानी रस्ट और स्मट पैरासिटिक होते हैं। चलिए फाइनली हम आ जाते हैं last topic which is also very very easy, deuteromycetes. तो जैसे कि मैंने आपको fungi का क्लासिफिकेशन डिस्कस करते वक्त बताया था, ड्यूटेरोमाइसिटीज वो fungi हैं जिनमें सेक्सुअल फेजेस अब तक ऑब्जर्व नहीं करी गई हैं और इसीलिए हम इन्हें इम्परफेक्ट fungi भी कहते हैं।
ड्यूटेरोमाइसिटीज में केवल वेजिटेटिव और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन ऑब्जर्व किया गया है। वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन ये करते हैं थ्रू फ्रैगमेंटेशन और asexual reproduction through conidia spores. इनका माइसीलियम सेप्टेट और ब्रांच्ड होता है। सेप्टेट और ब्रांच्ड माइसीलियम हमने अब तक केवल एस्कोमाइसिटीज और बेसिडियोमाइसिटीज में पढ़ा है, राइट? तो कभी-कभी ऐसा होता है कि मान लीजिए हमें कोई fungi मिला, उसका माइसीलियम सेप्टेट और ब्रांच था और उसमें सेक्सुअल साइकिल भी थी, पर हम ऑब्जर्व नहीं कर पाए और हमने उसे क्लासिफाई कर दिया अंडर ड्यूटेरोमाइसिटीज। तो ऐसा कभी-कभी हो जाता है कि कुछ fungi ड्यूटेरोमाइसिटीज में क्लासिफाई कर दिए जाते हैं, फिर जब हम उनकी सेक्सुअल साइकिल डिस्कवर करते हैं तो उन्हें एस्कोमाइसिटीज या बेसिडियोमाइसिटीज में शिफ्ट कर देते हैं। ऑलराइट, ड्यूटेरोमाइसिटीज के मोड ऑफ न्यूट्रिशन की अगर बात करें तो ये सैप्रोफिटिक होते हैं या पैरासिटिक होते हैं। याद रखने वाली बात यह है कि कुछ ड्यूटेरोमाइसिटीज के सैप्रोफिटिक मेंबर्स लिटर को डिकम्पोज करने में और मिनरल साइक्लिंग में काफ़ी बड़ा रोल प्ले करते हैं। एग्जाम्पल्स की अगर बात करें तो ड्यूटेरोमाइसिटीज के इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स हैं ऑल्टरनेरिया, कोलिटोट्राइकम और Trichoderma. And that is it. मैंने काफ़ी मेहनत से इस वीडियो को ऐसे डिज़ाइन किया है कि आप लोगों को कम से कम टाइम में fungi के सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएं। तो अगर वीडियो पसंद आया हो तो don't forget to like this video. आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं एट biology अंडरस्कोर aid. वीडियो का पीडीएफ आपको Telegram Channel पे मिल जाएगा, link in description. So until the next time, stay curious.